नमस्कार, मैं हूं rajni bhardwaj. आप देख रहे हैं एक बार फिर से next9life। बात करेंगे आज फिर से भोजपुरी एक्ट्रेस akanksha dubey को लेकर। जी हाँ, akanksha dubey जिनके निधन के बाद से ही सोशल मीडिया पर कई तरह के खुलासे हो रहे हैं। अब चाहे वो आरोपी samar singh को लेकर हो, संजय सिंह को लेकर हो, या फिर केस में आने वाला वो नया मोड़ हो जिसे सुनने के बाद फैंस लगातार गुहार लगा रहे हैं akanksha dubey case में इंसाफ की। अब खबर आ चुकी है कि akanksha dubey case में एक ऐसी वीडियो सामने आई samar singh के गिरफ्तार होने के बाद, जो कि खुद akanksha dubey की मां ने पुलिस वालों को दी। अब जब ये वीडियो सोशल मीडिया पर आई तो इसमें साफ-साफ देखा गया akanksha dubey के चेहरे पर वो निशान मारपीट के, जिससे ये बात साबित हुई कि akanksha dubey के साथ samar singh मारपीट भी करता था। ये वीडियो है akanksha dubey के जन्मदिन की और उसी जन्मदिन के इस खास दिन पर, इस खास मौके पर samar singh ने किस तरह का बर्ताव किया था akanksha dubey के साथ, वो वीडियो के जरिए सामने आया, जिसमें akanksha dubey ने खुद ये बात एक्सेप्ट की कि अगर उसके साथ कल को कोई भी हादसा हुआ तो उसका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ samar singh होगा। जी हाँ, इस वीडियो में खुद कहा है akanksha dubey ने, जिसके बाद से अब samar singh की मुसीबत और ज्यादा बढ़ चुकी है। खैर, ये तो वीडियो का सच था, लेकिन वही अब इस बीच सोशल मीडिया पर एक ऐसी खबर भी सामने आई। जब ये खबर हमारे सामने आई तो हमने लिया फैसला सच जानने का। खबर है कि जहां akanksha dubey के निधन को अभी तक एक महीने का वक्त भी नहीं हुआ, वहीं अब सोशल मीडिया पर एक ऐसी तस्वीर सामने आई है, एक ऐसी खबर सामने आई है जिसमें दावा किया गया रिपोर्ट के साथ कि akanksha dubey का हो चुका है पुनर्जन्म। जी हां, ऐसी खबर सोशल मीडिया पर आई है। दावा किया जा रहा है कि akanksha dubey ने निधन के एक महीने पहले ही यहां पर जन्म ले लिया है और फाइनली अब वो अपने इस हादसे का बदला भी लेगी samar singh से। आपको बता दें कि जब ये खबर हमारे सामने आई, जब ये तस्वीरें हमारे सामने आई तो हमने लिया सच जानने का फैसला और सच सामने आया कि ये जो खबर है akanksha dubey के पुनर्जन्म की, ये पूरी तरह से झूठी है। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ akanksha dubey के पुनर्जन्म को लेकर। यहाँ पर कुछ ऐसी खबरें दिखा रहे हैं फैंस को जो कि akanksha dubey के हैं, जिन्हें ये देखकर ऐसा ही लग रहा है कि शायद वाकई आकांक्षा ने फिर से पुनर्जन्म लिया है, लेकिन ऐसा नहीं है। इस रिपोर्ट को तैयार करने का मकसद हमारा ये था कि आपको सच के साथ रूबरू करवा सके और बता सके कि आखिर इस खबर के पीछे की सच्चाई क्या है। आपको बता सके कि किस तरह की झूठी खबरें इन दिनों सोशल मीडिया पर बहुत तेजी से वायरल हो रही है, जिन्हें रोकना बहुत जरूरी है। आज की इस खास रिपोर्ट में सिर्फ इतना ही। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। शुक्रिया।